नमस्कार दोस्तों, स्वागत है अपनी YouTube channel top trending GK में। दोस्तों इस वीडियो में देखने वाले हैं आज जो आपके SSC CHSL का 11 अगस्त 2021 को सेकंड सेट में एग्जाम कंडक्ट हुआ, तो इस सेट में पूछे गए टोटल 25 जीके के सवाल, एग्जैक्ट सवाल, हूबहू एक्स्ट्रा फैक्ट सहित कवर करने वाले हैं। तो वीडियो के अंत तक जरूर बने रहना। इसकी पीडीएफ फाइल के लिए आपको टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना है, जिसके लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हो। इन सभी कैंडिडेट का बहुत बहुत धन्यवाद जिन्होंने द्वितीय पारी के सवाल है वो टेलीग्राम पर सेंड किए हैं रियल सवाल, तो इनका बहुत बहुत धन्यवाद। तो ये सभी इंपॉर्टेंट सवाल सेकंड शिफ्ट के कवर करें। उससे पहले मैं आपको बता दूं, आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी करते हो, अपनी तैयारी को परखने के लिए टाइम मैनेजमेंट हो गया, कौन सा सेक्शन या फिर सब्जेक्ट वीक है उसके अकॉर्डिंग आप उसको बूस्ट कर सकते हो। यदि आप मॉक टेस्ट लगाएंगे, मॉक टेस्ट और भी इसलिए जरूरी है, एक तो यहाँ पर कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ जाएगा। टाइम मैनेजमेंट एग्जाम में अभी बहुत बड़ी समस्या है, इन सभी के लिए टेस्ट बुक इसलिए बेहतरीन है। आप एक तो यहाँ पर अनलिमिटेड मॉक टेस्ट लगा सकते हो, सेकंड सभी एग्जाम्स के मॉक टेस्ट एक ही पास के अंतर्गत मिल रहे हैं, इन सभी एग्जाम्स के मॉक टेस्ट लगा सकते हो। टीटीजी के कूपन कोड यूज़ करेंगे तो यहाँ पर आपको टेन परसेंटेज का एक्स्ट्रा डिस्काउंट भी मिलने वाला है। इस बेहतरीन अपॉर्चुनिटी का लाभ उठाने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगी, जहां पर इन सभी एग्जाम्स के मॉक टेस्ट आपको एक ही पास के अंतर्गत हैं, वो भी एक वर्ष दो वर्ष की अनलिमिटेड वैलिडिटी के साथ आप जो भी आपके लिए सूटेबल पास रहता है। एग्जाम में जो आपको पैटर्न, डैशबोर्ड, इंटरफेस देखने को मिलता है, सेम यहाँ पर आप प्रैक्टिस कर सकते हो। तो चलिए कंटिन्यू कर लेते हैं। जो आपके सेकंड सेट में जीके के सवाल पूछे गए हैं, सारे सवाल देखने वाले हैं। पहला सवाल देखिएगा, मोनपा हस्तनिर्मित कागज किस राज्य का उत्पाद है? तो मोनपा हैंडमेड पेपर है, ये अरुणाचल प्रदेश का उत्पाद हो जाएगा। अरुणाचल प्रदेश का जो मोनपा हस्तनिर्मित कागज है, ये एक हज़ार साल पुरानी कला है, विरासत कला है, जो अभी खत्म होने के कगार पर है। तो इसे केवीआईसी ने दिसंबर 2020 में तवांग, अरुणाचल प्रदेश में जो तवांग है वहाँ पर एक मोनपा हस्तनिर्मित कागज बनाने की यूनिट है, इकाई है, शुरू की है, ताकि इस विरासत को पुनर्जीवित किया जा सके इस उद्देश्य से, और वहाँ के स्थानीय युवाओं को रोजगार भी मिल सके और इस कला के माध्यम से वो जुड़ेंगे तो वो उनकी कमाई भी हो जाएगी। और इसका उद्घाटन है केवीआईसी के जो अध्यक्ष हैं विनय कुमार सक्सेना, उनके द्वारा किया गया है। हॉर्नबिल उत्सव किस राज्य का प्रचलित है, सभी को पता होना चाहिए, वेरियस एग्जाम में सवाल पूछा हुआ है। हॉर्नबिल उत्सव है नागालैंड राज्य का प्रचलित त्यौहार हो जाएगा, जिसे फेस्टिवल ऑफ फेस्टिवल्स कहा जाता है, त्योहारों का त्यौहार कहते हैं। एक सवाल NTPC में पूछा गया था, पक्के पागा हॉर्नबिल महोत्सव है, ये किस राज्य का राज्य उत्सव घोषित हुआ है? तो पक्के पागा हॉर्नबिल महोत्सव है, ये किस राज्य का राज्य उत्सव है? तो आप कहेंगे अरुणाचल सरकार ने, अरुणाचल प्रदेश का ये राज्य उत्सव है पक्के पागा हॉर्नबिल है। सिर्फ हॉर्नबिल पूछे तो आप कहेंगे नागालैंड का। पीवीसी की फुल फॉर्म क्या है? ये हो जाएगा आपके पॉली विनाइल क्लोराइड है पीवीसी की फुल फॉर्म। भारत की पहली लिथियम रिफाइनरी की स्थापना कहां पर की जाएगी? तो ये गुजरात में स्थापित होने वाली है, देश की पहली लिथियम रिफाइनरी है। और TDS lithium ion battery Gujarat private limited company है, ये पहला लिथियम आयन बैटरी विनिर्माण संयंत्र हो जाएगा। तो ये पहला प्लांट है जो कि गुजरात में स्थापित होने वाला है। अगला सवाल देखिएगा, राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार विजेता प्रथम महिला हॉकी खिलाड़ी है, ठीक है, हॉकी खिलाड़ी का महिला का पूछा वो भी तो रानी रामपाल हो जाएगी।
वैसे राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार प्राप्त जो प्रथम हॉकी खिलाड़ी, जो महिला के केस की बात न करके सिर्फ हॉकी खिलाड़ी, जो पुरुष हॉकी खिलाड़ी की बात करूं तो हॉकी में प्रथम ये धनराज पिल्ले को दिया गया है पहली बार राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार है वो हॉकी में, ठीक है। इससे पहले आपके SSC CHSL में पूछा गया था प्रथम जो राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार है किस टेबल टेनिस को प्लेयर को दिया गया है, तो वो है मनिका बत्रा को दिया गया है। और ये आपके हॉकी प्लेयर जो महिला का है रानी रामपाल को 2020 में मिला है। बाकी जो राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार की शुरुआत है तो पहली बार ये उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे में दिया गया था। ये दिया गया था विश्वनाथन आनंद को, जो कि शतरंज के खिलाड़ी है। नेक्स्ट पारी में यदि आपको पूछ लें कि प्रथम टेनिस प्लेयर किसे मिला है राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार है, लिएंडर पेस को दिया गया है उन्नीस सौ छियानवे में। सेकेंड उन्नीस सौ बानवे तिरानवे में गीत सेठी को दिया गया है, जो बिलियर्ड्स के कह सकते हो प्रथम है। और एग्जाम आ जाए गीत सेठी किस स्पोर्ट के खिलाड़ी, तो आप कहेंगे बिलियर्ड्स के हैं। प्रथम बैडमिंटन प्लेयर जिन्हें राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार मिला है पुलेला गोपीचंद को मिला था सन 2000 में। टेबल टेनिस इससे पहले पूछा गया था मनिका बत्रा का। कुश्ती में प्रथम राजीव गांधी खेल रत्न है सुशील कुमार को दिया गया है सन 2009 में। बॉक्सिंग में प्रथम मैरी कॉम और विजेंद्र सिंह, इन दोनों को ही 2009 में दिया गया था। बाकी 2020 वाले इंपॉर्टेंट है, जैसे कि अभी आपके पूछ लिया हॉकी का जो रानी रामपाल को ये महिला प्रथम हो जाएगी। इससे पहले मनिका बत्रा का टेबल टेनिस में पूछा था। रोहित शर्मा को क्रिकेट में दिया गया है, मरियप्पन थंगावेलु को पैरा ओलंपिक में, विनेश फोगाट को रेसलिंग में, ये सभी 2020 वाले अवार्ड हैं। 2019 में दीपा मलिक को पैरा ओलंपिक और बजरंग पूनिया को रेसलिंग में दिया गया था। 2018 में मीराबाई चानू वेट लिफ्टिंग में, विराट कोहली को क्रिकेट में। अगला सवाल देखिएगा, महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से भारत कब लौटे थे? सभी को पता होगा 1915 में लौटे थे, वो भी 9 जनवरी 1915 को गांधी जी दक्षिण अफ्रीका से भारत लौटे थे। इसलिए जो 9 जनवरी है इसको एज ए भारतीय प्रवासी दिवस है, प्रवासी भारतीय दिवस के रूप में मनाए जाते हैं। और गांधी जी गए कब थे? अठारह सौ तिरानवे में उन्होंने दक्षिण अफ्रीका की यात्रा की थी। बांग्लादेश सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश कौन है? देखिए सवाल किस प्रकार पूछा, बांग्लादेश का भी कौन याद करेगा, इंडिया के भी बहुत है याद करने के लिए। तो बांग्लादेश सुप्रीम कोर्ट के वो भी मुख्य न्यायाधीश का पूछ लिया है, तो सैयद महमूद हुसैन हो जाएंगे। ये बांग्लादेश के जो सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस हैं सैयद महमूद हुसैन, ठीक है, 2018 को ये बने थे। आपको यदि जिस प्रकार बांग्लादेश का पूछा है तो हो सकता है आने वाले सेट में पाकिस्तान का पूछ रहे हैं, नेपाल का पूछ रहे हैं, तो नेपाल के या फिर जो भी भारत के पड़ोसी देश है, पाकिस्तान के चीफ जस्टिस हैं वो गुलजार अहमद है 2019 से, नेपाल के चीफ जस्टिस हैं चोलेंद्र शमशेर, ठीक है। वर्तमान में जो भारत के सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया कह सकते हो वो है कौन से नंबर के हैं ये पूछा जाता है। अब की बार पूछ सकते हैं क्योंकि इस प्रकार टीसीएस कंपनी पूछा भी है पहले। अड़तालीसवें नंबर के चीफ जस्टिस है भारत के, वो कौन है? एन वी रमन है, जो कि 24 अप्रैल 2021 को बने हैं। और इससे पहले जो सैंतालीसवें चीफ जस्टिस थे वो थे आपके शरद अरविंद बोबड़े हैं। ये सैंतालीसवें भारत के चीफ जस्टिस रह चुके हैं शरद अरविंद बोबड़े।
और उनसे पहले थे रंजन गोगोई छियालीसवें। अगला सवाल देखिएगा, कौन सा रोग नेत्र से संबंधित है? नेत्र से संबंधित दो रोग हैं जिनसे एग्जाम में बार बार सवाल आता है। एक तो ये ट्रेकोमा का पूछा जाता है कि किस अंग से संबंधित है, ये भी नेत्र से हैं, और ग्लूकोमा ट्रेकोमा दोनों ही नेत्र से हैं। इसके अलावा ये भी नेत्र की बीमारियां हो जाएगी। अगला सवाल देखिएगा, बेदरा का युद्ध कब हुआ था? बेदरा का युद्ध है ये आपको पूछा है कि कब हुआ था, जिसे चिनसुरा का युद्ध भी कहते हैं, बैटल ऑफ चिनसुरा है। ये हुआ था कलकत्ता के पास में जो चिनसुरा एक जगह है वहाँ पर हुआ था, इसलिए इसे चिनसुरा या बेदरा का युद्ध बोलते हैं, जो कि हुआ था सत्रह सौ उनसठ में। अब हुआ किन के मध्य था? तो डच ईस्ट इंडिया कंपनी और इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी किसके मध्य हुआ है? डच ईस्ट इंडिया कंपनी और इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी, साथ ही साथ नवाब ऑफ बंगाल मीर जाफर भी इस युद्ध में शामिल थे। और इसमें जो डच ईस्ट इंडिया कंपनी की हार हो गई थी और हमेशा के लिए वो बाहर से चले गए थे। ये युद्ध हुगली नदी के पास में कलकत्ता से कुछ मील दूर है चिनसुरा, वहाँ पर हुआ था, जहाँ रहने वाले डच लोग हैं वो अंग्रेज़ों को अपदस्थ करना चाहते थे और उनकी हार हो गई थी। विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2020 में कौन सा भारत की रैंक रही है? इससे पहले सेम आपके SSC CHSL में आया था कि विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2020 में फर्स्ट रैंक पर कौन सा देश रहा है, तो मैंने बताया था कि इंडिया की रैंक रही है 2020 में 142वीं। प्रथम स्थान पर नॉर्वे रहा था और सेकंड रहा है फिनलैंड। जारी कौन करता है विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक है? तो ये reporters without borders, reporters without borders जो है ऑर्गेनाइजेशन, इसके द्वारा जारी किया जाता है। अंतिम अर्थात 180वें स्थान पर जो इस इंडेक्स में रहा है वो उत्तर कोरिया रहा है। विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2021 भी जारी हो चुका है, तो 2021 में इंडिया की रैंक सेम रही है 142वीं, और नॉर्वे लगातार पाँच वर्षों से ये पहली बार अब की बार 21 में भी आया है, लेकिन जो अंतिम पायदान पर है वो हो गया है इरिट्रिया इस सूचकांक में 180वें स्थान पर। चाइना की बात करें तो वो भी लगभग लास्ट ही मान सकते हो। अगला सवाल देखिएगा, बजट 2020-21 पिछले बजट 2019-20 की तुलना में जो व्यय है, एक्सपेंडिचर है, उसमें कितना परसेंटेज ज़्यादा है? तो बजट 2020-21 में जो व्यय है 2019-20 की तुलना में कितना प्रतिशत अधिक है? तो आप कहेंगे 12.7 फीसदी अधिक है। 2020-21 में टोटल व्यय का प्रस्ताव था वो था तीस लाख बयालीस हज़ार दो सौ तीस करोड़ का, और अब की बार जो दो हज़ार इक्कीस बाईस का बजट, बाईस का बजट है, इसमें जो व्यय का बजट पेश किया गया है वो चौंतीस लाख तिरासी हज़ार दो सौ छत्तीस करोड़ का है, जो बीस इक्कीस के कुछ ही करोड़ ज़्यादा है। और वित्तीय वर्ष 2020-21 के लिए केंद्र सरकार ने जो ये तो था आपके व्यय, बाकी प्राप्ति का भी अलग रहता है हिसाब, तो बाईस पॉइंट छियालीस लाख करोड़ रुपए की प्राप्ति अनुमानित की की, जो कि वित्तीय वर्ष 2019-20 से 16.3% अधिक है। प्राप्ति का पूछे तो 16.3% अधिक था 2020-21 में पिछले बजट से, और यदि व्यय का पूछा है तो 12.7% अधिक है प्रीवियस बजट से 2020-21 का।
प्रसिद्ध टेनिस खिलाड़ी इगा स्वीटेक किस देश से हैं? इगा स्वीटेक हैं जो कि फ्रेंच ओपन 2020 में वुमेन सिंगल्स में चैंपियन रही हैं। तो ये इगा स्वीटेक है, ये पोलैंड की खिलाड़ी है। आपको देखिए एक नाम और है इनसे मिलता जुलता, इगोर स्टिमैक है, ठीक है। ये भारतीय फुटबॉल टीम के कोच है जो क्रोएशिया से, याद रखिएगा कहाँ से हैं, इगोर स्टिमैक क्रोएशिया से हैं, जो कि भारतीय फुटबॉल टीम के कोच हैं। और जो इगा स्वीटेक हैं वुमेन सिंगल चैंपियंस है टेनिस में फ्रेंच ओपन में, ये पोलैंड से हैं। इसी प्रकार अन्य महिलाएं जो टेनिस की प्रसिद्ध हैं वो कहाँ से हैं, इन्होंने हाल ही में कोई भी जो अवार्ड जीता है आपकी ग्रैंड स्लैम में, तो Jennifer Brady, Sofia Kenin, Serena Williams, ये तीनों ही यूएस से हैं, अमेरिका से हैं। जेनिफर ब्रैडी हो गई, सोफिया केनिन इंपॉर्टेंट है, सेरेना विलियम्स है यूनाइटेड स्टेट से, नोआमी ओसाका जापान से हैं। एशली बार्टी की बात करें तो ऑस्ट्रेलिया से हैं, एग्जाम में पूछा हुआ सवाल है, एशली बार्टी ऑस्ट्रेलिया याद रखेंगे। बाकी पुरुष में बात करें टेनिस खिलाड़ी जो आप तीनों का नाम पता होना चाहिए और कहाँ से, ये राफेल नडाल हैं स्पेन से, राफेल हैं स्पेन से हैं, नो सर, नो सर यानी नोवाक जोकोविच हैं सर्बिया से, रोजर फेडरर हैं स्विट्जरलैंड से। अगला सवाल देखेंगे यहाँ पर, संयुक्त राष्ट्र की संस्था यूनिसेफ ने अपने बाल अधिकार अभियान फॉर एवरी चाइल्ड के लिए सेलिब्रिटी एडवोकेट किसे बनाया है? तो फॉर एवरी चाइल्ड के लिए जो एक अभियान है यूनिसेफ का, संयुक्त राष्ट्र की जो संस्था यूनिसेफ है, बाल अधिकार के लिए ये अभियान है, इसमें सेलिब्रिटी एडवोकेट बनाए गए हैं आयुष्मान खुराना को। बच्चों के प्रति हिंसा को समाप्त करने के लिए आयुष्मान खुराना को यूनिसेफ का यहाँ पर फॉर एवरी चाइल्ड के लिए सेलिब्रिटी एडवोकेट के रूप में चुना गया है। कागजी दस्तावेज जैसे कि चेक हो गया, इसकी वैधता एवं मौलिकता को सत्यापित करने के लिए किस टेक्नोलॉजी का उपयोग किया जाता है? तो एम आई सी आर का उपयोग किया जाता है। जो मैग्नेटिक इंक रहती है उसको रीड करने के लिए चेक के अंदर रहती है वो एम आई सी आर डिवाइस है, वो रीड कर सकता है। मैग्नेटिक इंक कैरेक्टर रिकॉग्निशन इसकी फुल फॉर्म है। अगला सवाल देखिएगा, नेओरा वैली नेशनल पार्क कहाँ पर है? नेओरा वैली नेशनल पार्क है ये दोस्तों पश्चिम बंगाल में है, उन्नीस सौ छियासी में इसे खोला गया था। नेक्स्ट में देखिएगा कौन सा ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम है, एंड्रॉइड ऑप्शन में था, करेक्ट करना था। बाकी लिनक्स भी एक ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम है, काफ़ी बार एग्जाम में आ जाता है, ऑपरेटिंग सिस्टम से हटकर आता है कि कौन सा ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर है, ठीक है। ये तो ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम का पूछा है तो एंड्रॉइड है, लिनक्स है, बाकी आपके ऑप्शन में विंडो वगैरह थे वो ओपन सोर्स नहीं है। ऑपरेटिंग सिस्टम तो है लेकिन ओपन सोर्स नहीं है। और अब देखिए जो ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर है, मोजिला फायरफॉक्स है जो ब्राउजर है, जी I am P है, जी एन यू है, ओपन ऑफिस है, एम वाई एस क्यू एल है, मतलब इस पर कोई भी प्रोग्राम बना सकते हैं, ओपन सोर्स है बिल्कुल। अगला देखिए सवाल पूछा है कि चूलिया जलप्रपात कहाँ पर है? चूलिया जलप्रपात राजस्थान में है, राजस्थान के कोटा जिले में चंबल नदी पर यह बना हुआ है। किस नदी पर है? तो आप कहेंगे चंबल नदी पर। नोबेल प्राइज प्रत्येक शिफ्ट में आ रहा है, हर शिफ्ट में मैंने बताया तो आपको कोई डाउट नहीं रहेगा। नोबेल जो शांति पुरस्कार पूछा है दो का ये दिया गया है W F P world food programme को। और केमिस्ट्री की बात करें तो ये इससे पहले कल पूछा गया था, इमानुएल चेरपेंटर और जेनिफर ए डोडना को दिया गया है क्रिस्पर केस नाइन आणविक कैंची विकसित करने के लिए। नोबल जो फिजिक्स का है ये सभी आपको पता ही होगा, बार बार मैं रिपीट करता हूँ प्रत्येक शिफ्ट में। और जो लिटरेचर का साहित्य का आने वाले शिफ्ट में आ सकता है तो आप कहेंगे लुइस गल्लुक को दिया गया है। इकोनॉमिक्स का पोलार मिलग्राम, रॉबर्ट बी विल्सन को। बैंक रेट का क्या मतलब होता है? बैंक रेट वह दर है जिस पर अन्य जो भी कमर्शियल बैंक हैं रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया से दीर्घकालिक ऋण लेती हैं, अन्य जो भी बैंक हैं आरबीआई से लंबे समय के लिए ऋण लेती है, तो आरबीआई उनको किस ब्याज दर से वो लोन देगी वही बैंक रेट है। एक रेपो रेट भी कुछ बैंक रेट की तरह ही होती है, लेकिन अल्पकालिक ऋण रहता है इसमें। तो वाणिज्यिक बैंक है भारतीय रिजर्व बैंक से जो कर्ज लेते हैं और इस पर जो उन वो अपना इंटरेस्ट चुकाते हैं वही उसकी रेपो रेट हो जाएगी। जिस ब्याज दर से आरबीआई उन कमर्शियल बैंक से लोन देती है वो आपकी ब्याज दर ही रेपो रेट है। रेपो रेट है वह दर जिस पर आरबीआई अल्प अवधि के लिए उधार लेते हैं। एक रिवर्स रेपो दर है, हो सकता है अन्य कमर्शियल बैंक है अपना कुछ जमा आरबीआई में जमा कराएं धन, उस केस में उनको भी इंटरेस्ट मिलेगा, आरबीआई उनको ब्याज देगी। तो ये वह दर होती है जिस पर बैंकों को उनकी ओर से आरबीआई को जमा धन पर ब्याज मिलता है, उल्टा है जस्ट रेपो रेट का। और सी आर आर होता है, इसकी फुल फॉर्म काफ़ी बार रहता है, तो ये नकद आरक्षित अनुपात है, इंग्लिश में बोले तो कैश रिजर्व रेशियो हो जाएगा। प्रत्येक बैंक को अपनी कुल नकदी का एक निश्चित हिस्सा रिजर्व बैंक के पास रखना ही होता है, इससे ही कैश रिजर्व रेशियो कहा जाता है। एक एस एल आर भी होता है, स्टेचुरी लिक्विडिटी रेशियो है। ये बैंक के पास उपलब्ध जमाओं का वह हिस्सा है जो कि उन्हें अपनी जमाओं पर लोन जारी करने से पहले अपने पास रखना होता है एज ए सिक्योरिटी। तो ये वैधानिक तरलता अनुपात हो जाएगा जिसमें नकद है, स्वर्ण भंडार हो सकता है। अगला सवाल देखिएगा, Tenzing Norgay national adventure award 2019 में अलग अलग कैटेगरी में दिया जाता है, तो आपको वाटर एडवेंचर कैटेगरी में ये तेंजिंग अवार्ड पूछा है तो श्री सत्येंद्र सिंह को दिया गया है। बाकी एयर एडवेंचर में आपको पूछ रहे हैं तो श्री गजानंद यादव को दिया गया है। ये 2020 में दिए गए थे, जो राष्ट्रीय खेल पुरस्कार दिए जाते हैं उस समय ये अवार्ड दिया गया है। Tenzing nor Norgay national adventure award है जो वाटर एडवेंचर में श्री सत्येंद्र को, एयर एडवेंचर में श्री गजानंद यादव को, लाइफ टाइम अचीवमेंट इसमें दिया गया है स्वर्गीय श्री मग्न बिस्सा को। बाकी लैंड एडवेंचर में बहुत जनों को दिया गया है जिसमें सुश्री अनिता देवी है, कर्नल सरफराज सिंह है, श्री टक्का तामुत है, श्री नरेंद्र सिंह है, श्री केवल हिरेन कक्का है। ये लैंड एडवेंचर में दिया गया है नॉर्गे अवार्ड और इसे देश के उन लोगों को दिया जाता है, यानी लोगों के बीच में रोमांस की भावना को मान्यता देने के लिए यह अवार्ड मिलता है। अब जो राष्ट्रीय खेल पुरस्कार होता है उसके तहत ये मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ट्रॉफी का भी अवार्ड रहता है, तो ये पंजाब यूनिवर्सिटी चंडीगढ़ को 2020 में दिया गया है। राष्ट्रीय खेल प्रोत्साहन पुरस्कार 2020 की बात करूं तो उभरती हुई युवा प्रतिभा की पहचान करने वाली जो कैटेगरी है लक्ष्य इंस्टीट्यूट और आर्मी स्पोर्ट इंस्टीट्यूट है। ये प्रीवियस एग्जाम में पूछा हुआ सवाल है NTPC में, याद रखिएगा। अलग अलग कैटेगरी है जो प्रोत्साहन पुरस्कार है, राष्ट्रीय खेल प्रोत्साहन पुरस्कार है। कॉर्पोरेट सामाजिक जिम्मेदारी के लिए ओएनजीसी को दिया गया है। खिलाड़ियों को रोजगार के लिए एयरफोर्स स्पोर्ट्स कंट्रोल बोर्ड को दिया गया है। विकास के लिए खेल वाली कैटेगरी है international institute of sport management को यह अवार्ड दिया गया है।
नेशनल हाईवे सात किसको आपस में जोड़ता है? तो ये आपके जोड़ता है फजिल का जो कि पंजाब में है और मानाला ये उत्तराखंड में दर्रा है। तो फजिल का और माना आपस में कनेक्ट करने के लिए नेशनल हाईवे सात जो पंजाब और उत्तराखंड के मध्य टोटल ये पंजाब, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड राज्यों से होता हुआ नेशनल हाईवे सात गुजरता है, जिसकी लंबाई 845 किलोमीटर है। एन एच सात है जिसका पहले नाम था एन एच अट्ठावन है। अभी जो नेशनल हाईवे चौवालीस है जिसे एन एच सात के नाम से पहले जाना जाता था, अभी एन एच चौवालीस है। और एन एच चौवालीस में क्या किया था, पहले सात के एन एच हाईवे सात था ना, उसमें वाराणसी और कन्याकुमारी के मध्य था। और अभी एन एच चौवालीस में इसमें कुछ और ऐड किया गया है, इसको विलय किया गया है, मर्ज हुआ है। तो एन एच चौवालीस की टोटल लंबाई जो कि सबसे बड़ा भारत का नेशनल हाईवे है तीन हज़ार सात सौ पैंतालीस किलोमीटर है। और अभी वर्तमान में जो एन एच सात है उसकी लंबाई आठ सौ पैंतालीस है, जो कि फजिल्का और माना को आपस में जोड़ता है। और इसके अंतर्गत एन एच सेवन में ऋषिकेश, देवप्रयाग, रुद्रप्रयाग, कर्णप्रयाग, चमोली, जोशीमठ हैं, ये सभी प्रमुख हिंदी हिंदू तीर्थ केंद्र हैं। इनको देहरादून और चंडीगढ़ से आपस में कनेक्ट करता है। नेफ्रॉन किस अंग की बुनियादी कार्यात्मक इकाई है? किडनी की है, गुर्दे की हो जाएगी nephron, basic functional unit of kidney है। अवैध तरीके से हिरासत में लिए गए व्यक्ति को रिहा करने के लिए कौन सी रिट लगाई जाती है? तो हेबियस कॉर्पस लगाया जाता है, जिसे बंदी प्रत्यक्षीकरण बोलते हैं। इसका मतलब क्या है, जब किसी को हिरासत में या फिर जेल में रखा जाता है तो हिरासत में लेने के 24 घंटे के भीतर उसे मजिस्ट्रेट के समक्ष है वो पेश किया जाना अनिवार्य है, और नहीं किया जाता है उस केस में हेबियस कॉर्पस है, बंदी प्रत्यक्षीकरण है, ये याचिका लगाई जाती है। तो सुप्रीम कोर्ट संविधान के आर्टिकल 32 और हाई कोर्ट आर्टिकल 226 के तहत विशेष विशेषाधिकार जो रिट याचिका है वो जारी कर सकते हैं। इनमें प्रमुख रूप से बंदी प्रत्यक्षीकरण है, परमादेश है, उत्प्रेषण है, निषेधाज्ञा है, अधिकार पृच्छा है, ये सभी शामिल रहते हैं। अगला सवाल, हिंदू कैलेंडर के लास्ट महीने में कौन सा त्यौहार मनाया जाता है? तो हिंदू कैलेंडर की बात हो रही है, न कि जनवरी फरवरी की हो रही है। तो हिंदू कैलेंडर में जो मंथ रहते हैं चैत्र, वैशाख, ज्येष्ठ, आषाढ़, ये सभी, तो लास्ट मंथ आप कहेंगे फाल्गुन है, और फाल्गुन में होली मनाई जाती है। तो होली जो अंतिम मंथ में मनाई जाती है फाल्गुन मास की पूर्णिमा के दिन है। और जो आपको पूछ रहे हैं कि जो हिंदू कैलेंडर में पहला त्यौहार कौन सा आता है, तो वो चैत्र। तो चैत्र के हिंदू चंद्र महीने के पहले ही दिन मनाया जाता है गुड़ी पड़वा, जिसे चेती चंद भी बोला जाता है, जो फर्स्ट त्यौहार आ जाएगा। और इसमें एक शक संवत रहता है ना, ये सभी चैत्र, वैशाख, ज्येष्ठ, आषाढ़ हैं, शक और विक्रम संवत के अंतर्गत महीने आते हैं। तो शक संवत है अठहत्तर ईस्वी से आरंभ होता है और विक्रम संवत याद रखिएगा सत्तावन ईसा पूर्व से। अंतिम सवाल, निम्न में से कौन सा दर्रा है उत्तराखंड में है? तो ये सभी दर्रे आप देख लीजिएगा, लिपुलेख, माना दर्रा, नीति दर्रा, लमलंग दर्रा है, किंगरी बिंगरी दर्रा, सलसा दर्रा, डुंगरीला दर्रा, बालचा दर्रा, घाटलिया दर्रा, ये सभी कहाँ के दर्रे हैं? उत्तराखंड में है। बनियाल जम्मू कश्मीर का है, शिपकिला, रोहतांग, बारालाचा है हिमाचल प्रदेश का, दिफू दर्रा बोमडिला है अरुणाचल प्रदेश का। आपको उत्तराखंड का पूछा था।
फोटुला, खारडुंगला, चांगला ये जम्मू कश्मीर लद्दाख में, जेलेपला, नाथुला सिक्किम के दर्रे हैं। तो ये प्रमुख दर्रे हो गए। और आपको ये वाला पूछा था कि उत्तराखंड में कौन सा है। रीजनिंग में एक सवाल था कि जो जीवाश्म के अध्ययन को क्या बोला जाता है, तो पैलेंटोलॉजी बोला जाता है। एक रीजनिंग में दिया गया था लीबिया जो त्रिपोली इसकी कैपिटल है, तो उगांडा की कैपिटल है कंपाला हो जाएगी। वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं थर्ड शिफ्ट के वीडियो के साथ। वंदे मातरम, जय हिंद दोस्तों।